नमस्कार मैं हूँ सिद्रा महेक और आप देख रहे हैं जैग टीवी निउस 24 तो चले चलते हैं ताज़ा ख़बरों की ओर मुड़ा पांडे में अचानक भरभरा कर गिरा गरीप का कच्चा मकान लाखों का जरूरी समान दपकर हुआ बिकार मुरदबाज जनपत की विकास कर्ण मुड़ा पांडे बलाग छेतरी की ग्राम पंचाया सीरस खेड़ा गाउं में आज उस समय हड़कप मच गया जब एक पेड़ित मरीज महीला पतनी नजाकत का कच्चा मकान टीन शेट डालते वक्त अचानक से भरभरा कर गिर गया जिससे पेड़ित का परिवार दब कर मामूली चोटिल हो गया और जरूरी लाकों की कीमत का खान पान का समान दब कर बेकार हो गया चीक पुकार सुनकर अरोस परोस के लोगों ने मकान के नीचे दबे परिवार को निकाला और गाउं के ही निजी डॉक्टर के यहां भड़ती करा कर उपचार दिलाया पीडित महिला महराज ने जानकारी देते हुए बताया कि पिछले कई सालों से उसका पती नजाकत बिमार रहता है और छोटे छोटे मासूम बच्चे हैं जिनका पालन पोशड करने वाला कोई भी नहीं है छोटा बेटा मेहनत मजदूरी कर घर का खड़्चा चला रहा है पीडित मिराज महिला पत्नी नजाकत ने कई बार गिराम पृधान और ब्लॉक अधिकारियों से पृधान मंत्री आवास योजना के तहट आवास लेने की मदद की गोहार लगाई लेकिन पीडित महिला को आवास नहीं मिल पाया जिसके चलती वो पीडित महिला अपने अपना पी इस चीज से पर गवदा क्या क्या उपर क्या था मत्री उपर पुछिना थागे तहले हम तो सब आई से गिरकाय जखोले से तही नहीं पूरी ऐसे होगे ऐसे कोई पार जाओ सब बाला कुला जल्दी समना गाउं बाला नंखे काला पूरी मैं फिल आ गई जोगे अलीजा नाम है अलिया और वह एक सो गुलराना सोना अब तो च्छा है एक यह चोटा साबो मस्दूरी करहा है से अब पती को ब्या ग्यारव साल बिमार हो गए ऐसे वह तो कुछी बिना करते विचारे आस तर लग कुछी बिना गए बड़ी परसांज सा बना था तंजीम सिरस्कड़े के यह घटना ऐसा था यह हमाँ हमाँ चाचा मैदूर आदिमियर उपर टीन सेट डाले थे अचानक ऐसी घटना हुई कि सारक सारा इनका समान बगएरा जो अंदर था खाने पीने का रासन सब इसी इसी में तप गिया इसमें इनके बच्चों के लगी ह जिसमें गुले राना नाम है और दो तीन बच्चों के नाम यान ना है लगबग नुक्सान ऐसा मानो ड़ाई तीन लाख रुपर का नुक्सान है अचाहते हैं हम यह चाहते हैं आपके चैनल के माध्यम से के इने ज्यादा से ज्यादा मौड़ जमिले ग्राम परधान तक को हमने बोड़ दिये उसा कोल करीब परधान तक नहीं हाना नहीं पहुचा अभी फिलाल में अलक्सन हुआ है योगी यूग को हमने बोड़ करा है हम यह चाहते हैं कि मौविया हमें मिलना चाहिए